अनुभवी टीम द्वारा UPHESC का टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है gk gs पेपर के लिए, जो 6 यूनिट वाइज है, जिसके अभ्यास से आप अपने gk gs के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेते हैं तो आपको फ्री में मिलेगा सभी यूनिट के मॉडल पेपर 100 से अधिक हैं और सभी यूनिट के पीडीएफ नोट्स हिंदी और इंग्लिश में 50 plus grouping test, 20 plus unit wise test, 58 plus PDF five test और 2014 से 21 तक सालवर्ट पेपर है। इसके लिए आपको नई जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप जुड़ सकते हैं। Aditya classes exam Guru channel में आप सबका स्वागत है। मॉडल पेपर तेरहवां का पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटना में असत्य को बताइए। पहला ऑप्शन, 2022 में पढ़े भारत अभियान 100 दिवसीय अभियान धर्मेंद्र प्रधान द्वारा चलाया गया। दूसरा, भारत में संचार का नियामक संस्था इरदा द्वारा होता है। तीसरा, वर्तमान में भारत के आयुष मंत्री श्री सर्बानंद सोनोवाल हैं। चौथा, भारत की प्रथम पैरा बैडमिंटन एकेडमी लखनऊ में खुला। आंसर होगा दूसरा, भारत में संचार का नियामक संस्था ट्राई होता है, इरदा नहीं होता है। जैसे आप जानते होंगे जो है इरदा जो है बीमा कंपनी को कंट्रोल या नियामक करता है, ट्राई संचार कंपनी को करता है, सेबी शेयर मार्केट को करता है और आरबीआई बैंक को करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुस्तक I am no मसीहा के लेखक हैं। पहला ऑप्शन सोनू सूद एंड मीना अय्यर, दूसरा वासुदेव मोही, तीसरा नासिरा शर्मा, चौथा डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव। आंसर होगा पहला सोनू सूद एवं मीना अय्यर। वासुदेव मोही की पुस्तक का नाम क्या है? चेकबुक अवार्डेड है, एग्जाम में आ सकता है। नासिरा शर्मा की पुस्तक का नाम क्या है? कागज की नाव, याद रखिएगा। डॉक्टर प्रदीप श्रीवास्तव की पुस्तक का नाम क्या है? बाय बाय कोरोना, एग्जाम में आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध सीए भवानी देवी का संबंध किससे है? सीए भवानी देवी का संबंध किससे है? पहला, तेलंगाना की प्रथम मुख्य न्यायाधीश, महिला मुख्य न्यायाधीश। दूसरा, धावक। तीसरा, क्रिकेटर। चौथा, तलवारबाजी। आंसर होगा तलवारबाजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व स्वास्थ्य संगठन के प्रमुख हैं। चार ऑप्शन, डेविड मलपास, दूसरा आंद्रे उजोले, तीसरा टेड्रोस एडोनॉस और चौथा क्यू डोंग्यू। तो आंसर हो जाएगा डॉक्टर टेड्रोस एडोनॉस। ये तीसरा आंसर आपका होगा, तीसरा ऑप्शन। डेविड मलपास, अभी इसके पहले विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन थे? डेविड मलपास। अब कौन हो गए हैं? अजय बंगा। आंद्रे ओजोले यूनेस्को के प्रमुख हैं, याद रखिएगा। क्योडोग्यू खाद्य एवं कृषि संगठन फाओ के वर्तमान।
वर्तमान में अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, योजना में कौन सुमेलित नहीं है? कौन सी योजना में सुमेलित नहीं है? पहला है नारी को नमन योजना हिमाचल प्रदेश, दूसरा घसियारी कल्याण योजना उत्तराखंड, तीसरा आकाश से दवा परियोजना तेलंगाना, चौथा गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना बिहार। इसमें से सुमेलित नहीं है चौथा, याद रखिएगा गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना, ये याद रखिएगा झारखंड का है। कम ब्याज पर शिक्षा के लिए ऋण दिया जाता है, उसी का नाम रखा गया है गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना। नारी को नमन योजना तो हिमाचल प्रदेश में है, आप जानते होंगे कि हिमाचल प्रदेश में बस किराए में महिलाओं को 50% की छूट देने के लिए यह योजना लाया गया। घसियारी कल्याण योजना उत्तराखंड खंड का है, आप जानते होंगे पहाड़ी इलाकों में, उत्तराखंड के पहाड़ी इलाकों में घर तक चारा उत्पन्न कराने के लिए और भी कृषि यंत्र कुछ देने के लिए यह सुविधा दिया गया है। आकाश से दवा योजना आप जानते होंगे तेलंगाना का है, क्योंकि ड्रोन के द्वारा प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों पर जो है दवा की सुविधा दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनडीपी का मुख्यालय है। पहला ऑप्शन पेरिस, दूसरा नैरोबी, तीसरा रोम, चौथा मनीला। तो आंसर होगा दूसरा नैरोबी। याद रखिएगा संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पर्यावरण कार्यक्रम की संचार करती है। पेरिस में क्या है? पेरिस में आप जानते होंगे यूनेस्को का मुख्यालय है। रोम में क्या है? रोम में फाओ का है, अभी चर्चा किया हमने आपसे। मनीला, मनीला में क्या है? एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय है। याद रखिएगा चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ है? मनीला में है। कृत्रिम गर्भाधान केंद्र कहाँ है? अंतर्राष्ट्रीय, ये भी मनीला में है। और विश्व का गहरा, सबसे गहरा समुद्र का स्थान ग्यारह हजार बाईस मीटर, ये भी कहाँ है? मनीला। आप जानते होंगे मनीला किसकी राजधानी है? फिलीपींस की राजधानी है। फिलीपींस के प्रथम राष्ट्रपति का नाम रेमंड मैग्सेसे था, उन्हीं के नाम पे रेमंड मैग्सेसे पुरस्कार रखा गया, जिसे एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। 2019 में भारतीय रवीश कुमार को दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव पर्यावरण के अंतर्गत वायु प्रदूषण का सूचक पौधा लाइकेन किस प्रकार का सहजीवी है? पहला कवक और शैवाल का, दूसरा कवक एवं पौधों का, तीसरा ड्रोसेरा ये और डायोनिया का, चौथा यूट्रिकुलेरिया और नेपेंथीस का। आंसर होगा पहला कवक और शैवाल का। याद रखिएगा जो है यह सजीवी पौधा होता है। सहजीवी मतलब एक दूसरे का हेल्प करके जी लेते हैं, उसी को सहजीवी कहा जाता है। जैसे आप जानते होंगे शैवाल, शैवाल में जड़ नहीं होता, पत्ता नहीं होता, थैलोफाइटा का होता है। कवक में क्या होता है? क्लोरोफिल नहीं होता। तो ये दोनों एक दूसरे को, यानी शैवाल क्लोरोफिल किसको देता है? कवक को देता है, और बाकी कवक जो है शैवाल को देता है, और दोनों एक दूसरे को गुजारा कर लेते हैं। आप ये भी जानते होंगे ये पौधा लाइकेन वायु प्रदूषण का सूचक होता है, जो है एयर पॉल्यूशन का सूचक होता है। और आप ये भी जानते होंगे सल्फर डाइऑक्साइड SO2 के प्रति बहुत सेंसिटिव होता है। ठीक है, कवक दूसरा ऑप्शन देख रहे होंगे कवक और पौधे, तो कवक और पौधे का जो है सजीवी माइकोराइजा होता है, याद रखिएगा।
ड्रोसेरा, डायोनिया, यूटिक्लेरिया, नेपेंथीज, ये पौधा है, कीटभक्षी पौधा कहा जाता है। भारत में कीटभक्षी पौधा मेघालय राज्य में मिला पाया जाता है। कीटभक्षी पौधे जो होते हैं वो कीटों को खाते हैं, नाइट्रोजन की पूर्ति करने के लिए वो कीटों को खाते हैं। अपने पत्तियों में भी विशेष प्रकार का प्रोटीन का स्राव करते हैं और उस पत्तियों से ढक के उन जीवों को जो है खाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण मिश्रण है जीवाणु और कवक का, दूसरा जीव जंतु एवं वनस्पति का, तीसरा वायुमंडल और जलमंडल का, चौथा जैविक और अजैविक घटक का। आंसर होगा चौथा जैविक एवं अजैविक घटक का होता है। याद रखिएगा, जैविक मतलब सजीव कहते हैं, कह सकते हैं, अजैविक मतलब निर्जीव कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुमेलित नहीं है, सुमेलित नहीं है। पहला विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 11 नवंबर, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 29 अगस्त, विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस 26 नवंबर। तो इसमें सुमेलित नहीं है, आंसर होगा तीसरा, क्योंकि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है, 29 अगस्त जो दे रखा गया है ये राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया मनाया जाता है। ठीक है, आपको एक प्रश्न बताना है कि भारत का खेल के जगत का सबसे बड़ा पुरस्कार जो है मेजर ध्यानचंद पुरस्कार है, यह नाम किस नाम के बदल पे, यानी इसके पहले मेजर ध्यानचंद पुरस्कार का नाम क्या था वो आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेधा पाटेकर का संबंध है एपिको आंदोलन से, दूसरा चिपको आंदोलन से, तीसरा मिट्टी बचाओ आंदोलन से, और चौथा नर्मदा बचाओ आंदोलन से। आंसर होगा, याद रखिएगा, चौथा नर्मदा बचाओ आंदोलन से। और आप ये जानते होंगे कि मिट्टी बचाओ आंदोलन अभी हाल में श्री जग्गी वासुदेव जी ने शुरू किया, जिन्हें आप टीवी यूट्यूब पर सदगुरु के नाम से जानते होंगे। ठीक है, चिपको आंदोलन कहाँ हुआ था? तो चमोली में, चमोली जिला उत्तराखंड में हुआ था और ये सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट द्वारा चलाया गया था। याद रखिएगा, एपिको आंदोलन कर्नाटक में हुआ था, यह श्री पांडुरंग हेगड़े द्वारा चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बायोम का स्वाभाविक समुदाय क्या होता है? चार ऑप्शन, अंटार्कटिका क्षेत्र में पौधे, दूसरा ऑप्शन भौगोलिक क्षेत्र में पौधे एवं पशु, तीसरा भौगोलिक क्षेत्र में केवल पशु, और चौथा भौगोलिक क्षेत्र में केवल पौधा। आंसर होगा भौगोलिक क्षेत्र में पौधे और पशु और सभी तरह के जीव जंतु जो है बायोम कहलाता है। बायोम ऐसे समझिए, किसी विशेष क्षेत्र में जो विशेष प्रजाति के पौधे जीव जंतु पाए जाते हैं उसे उस पौधे जीव जंतु का बायोम कहा जाता है। ईवीएस की क्लास में आपको डिटेल बताया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फूलों की घाटी भारत के किस राज्य में है? याद रखिएगा चार ऑप्शन, केरल पहला, दूसरा महाराष्ट्र, तीसरा असम और चौथा उत्तराखंड। आंसर होगा उत्तराखंड। याद रखिएगा फूलों की घाटी कहाँ है? चमोली उत्तराखंड में, याद रखिएगा। लेकिन फूल सबसे अधिक वहां नहीं होता है, फूल का आंकड़ा हर प्रतिवर्ष बदलता रहता है। केरल में कौन सी घाटी है? तो शांत घाटी है, साइलेंट वैली है। भारत का इकलौता याद रखिएगा जो है जैव विविधता स्थान कौन सा है? तो शांत घाटी है, केरल में है। महाराष्ट्र में क्या है?
अक्सर पूछता है महाराष्ट्र की सबसे प्रसिद्ध घाटी क्या नाम है, तो अम्बेनाली घाट याद रखिएगा। अम्बेनाली घाट कहाँ है? महाराष्ट्र में। असम में तो बराक घाटी याद रखिएगा। बराक घाटी कहाँ है? असम में है, ठीक है। लेकिन बराक नदी पूछ दे तो बराक नदी कहाँ से निकलता है? तो मणिपुर से निकलता है, याद रखिएगा। भारत में मणिपुर की पहाड़ी से बराक नदी निकलता है, ठीक है। एक पुस्तक का नाम द प्रॉमिस लैंड, बताइए द प्रॉमिस लैंड पुस्तक के लेखक कौन है? आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने कहा था दिल्ली दूर अस्ति? चार ऑप्शन, दादा भाई नौरोजी, दूसरा अबुल कलाम आजाद, तीसरा निजामुद्दीन औलिया, चौथा सर सैयद अहमद खां। आंसर होगा तीसरा निजामुद्दीन औलिया ने दिल्ली दूरस्थी कहा था। किसके लिए कहा था? तो गयासुद्दीन तुगलक के लिए कहा था। पहला ऑप्शन देख रहे होंगे आप दादा भाई नौरोजी, ये क्या कहते? तो भारत भूख से मर रहा है, कौन कहा? दादा भाई नौरोजी। अबुल कलाम आजाद जी क्या कहते हैं कि भारत का विभाजन मेरी लाश पे होगा, ये अबुल कलाम आजाद कहते हैं। सर सैयद अहमद खां क्या कहते हैं? हिंदू और मुस्लिम भारत माता की दो सुंदर सुंदर आंखें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे किंग मेकर ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है? पहला ऑप्शन सैयद बंधु, दूसरा मोहम्मद शाह, तीसरा शाह आलम द्वितीय और चौथा जहांदर शाह। आंसर होगा सैयद बंधु। याद रखिएगा सैयद बंधु में सैयद हुसैन अली खां और सैयद अब्दुल्ला खां का नाम आता है। दोनों भाई जो है औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुगल दरबार में काफ़ी प्रभावशील हो गए और कहा जाता है इन्होंने 1713 में फर्रुखसियर को शासक बनाया, बाद में फर्रुखसियर को हटाकर मोहम्मद शाह को जो है शासक बना दिया। इस और जो है कई कार के वजह से इनको भारत में किंग मेकर ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। दूसरा ऑप्शन आप देख रहे होंगे मोहम्मद शाह, इन्हें रंगीला की उपाधि दिया गया था, मोहम्मद शाह रंगीला कहा जाता था। और भारत में मुगल दरबार की भाषा तो फारसी थी। प्रश्न आता है किसके दरबार में मुगल दरबार की भाषा उर्दू हो गई? तो मोहम्मद शाह रंगीले के दरबार की भाषा उर्दू हो गई और तब से जो है उर्दू आज भी उत्तर प्रदेश की दूसरी राजभाषा क्या है? उर्दू है। याद रखिएगा उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी से। और उर्दू के जनक कौन है? वल्दिकनी है। तीसरा ऑप्शन देख रहे होंगे शाह आलम द्वितीय, तो शाह आलम द्वितीय को भगौड़ा शासक कहा जाता था, याद रखिएगा भगौड़ा शासक या अंधा शासक के नाम से भी जाना जाता था। जहांदर शाह, जहांदर शाह को लंपट मूर्ख के नाम से जाना जाता था। लंपट मूर्ख कौन थे? जहांदर शाह थे। आपको ऑप्शन में बताना है कि घृणित कायर किस मुगल शासक को कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत को सोने की चिड़िया किसने कहा? चार ऑप्शन, मेगास्थनीज, दूसरा प्लूटार्क, तीसरा हेरोडोटस और चौथा उत्तवी। तो आंसर होगा उत्तवी। याद रखिएगा भारत में सोने की चिड़िया कौन, किसने कहा? उत्तवी ने कहा। ऑप्शन देख रहे होंगे मेगास्थनीज, मेगास्थनीज कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबारी जो एक कवि थे। और ये आप जानते होंगे इन्होंने कहा था कि भारत में दास प्रथा नहीं है, भारत में सात जातियां पाई जाती हैं, भारत में अकाल नहीं पड़ता है, ठीक है। और मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या था? इंडिका था। प्लूटार्क आप जानते होंगे, प्लूटार्क चंद्रगुप्त मौर्य का, इस प्लूटार्क ने कहा कि चंद्रगुप्त मौर्य ने छह लाख सेना लेकर पूरे भारत को रौद डाला। हेरोडोटस कौन है? तो इतिहास के जनक हैं, इनकी पुस्तक का नाम हिस्टोरिका है। अनुभवी टीम द्वारा UPHESC का टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है gk gs पेपर के लिए, जो सिक्स यूनिट वाइज है, जिसके अभ्यास से आप अपने gk gs के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेते हैं तो आपको फ्री में मिलेगा सभी यूनिट के मॉडल पेपर, सौ से अधिक हैं, और सभी यूनिट के पीडीएफ नोट्स हिंदी और इंग्लिश में 50 plus grouping test, 20 plus unit wise test, 58 plus PDF five test और 2014 से 21 तक साल्वर्ड पेपर है। इसके लिए आपको नई जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप जुड़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर भारत का मानचेस्टर किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन, अहमदाबाद, सूरत, कानपुर, कोयम्बटूर। आंसर होगा तीसरा कानपुर। उत्तर भारत का मानचेस्टर एग्जाम में अगर आपकी पूछे तो क्या आंसर लगाएंगे? कानपुर। लेकिन पूछ दे आपके एग्जाम में दक्षिण भारत का मानचेस्टर तो क्या आंसर लगाएंगे? कोयम्बटूर लगाइएगा। लेकिन पूछ दे कि सिर्फ भारत का मानचेस्टर या भारत का मानचेस्टर किसे कहते हैं तो अहमदाबाद को कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। और जो है मानचेस्टर कहाँ है? तो ब्रिटेन में है। किस लिए प्रसिद्ध है? तो सूती वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध है, इसलिए भारत में तीन जगह सूती वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध है और जो है इसको मानचेस्टर के नाम से जाना जाता है। सूरत आप जानते होंगे ताप्ती नदी किनारे है और ये भी प्राचीन काल से जो है सूती वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल में किस मंडल में मौसम संबंधित कोई जानकारी होती है? मौसम जानकारी किसमें होती है? चार ऑप्शन, क्षोभ मंडल, दूसरा समताप मंडल, तीसरा आयन मंडल, चौथा वही वही मंडल एवं वर्धी मंडल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा? क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल में मौसम संबंधी जानकारी होती है और माउंट एवरेस्ट है, याद रखिएगा। दूसरा ऑप्शन देख रहे होंगे समताप मंडल, अक्सर एग्जाम में पूछता है समताप मंडल में क्या है? ओजोन परत है और हवाई जहाज कहाँ उड़ता है? समताप मंडल में उड़ता है। तीसरा आयन मंडल आप देख रहे होंगे, आयन मंडल में क्या है पूछता है एग्जाम में, टीवी और रेडियो तरंगे कहाँ से रिटर्न होकर आती हैं? तो आयन मंडल से रिटर्न होकर आती हैं। वही मंडल वर्धी मंडल में क्या है? उल्कापिंड और उपग्रह उड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय एंटीबायोटिक अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? चार ऑप्शन, ऋषिकेश, दूसरा जयपुर, तीसरा देहरादून, चौथा रुड़की। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऋषिकेश, याद रखिएगा। जयपुर में क्या है जो ऑप्शन देख रहे होंगे, जयपुर में राष्ट्रीय आयुर्वेदिक अनुसंधान संस्थान है, ये कहाँ है? जयपुर में है। देहरादून में क्या है? तो देहरादून में पेट्रोलियम अनुसंधान संस्थान, वन अनुसंधान संस्थान, बासमती चावल अनुसंधान संस्थान, संवेदी प्रेरक अनुसंधान संस्थान कहाँ है? देहरादून में। रुड़की में क्या है? तो भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान कहाँ है? रुड़की में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा एक संवैधानिक निकाय है?
पहला ऑप्शन योजना आयोग, दूसरा नीति आयोग, तीसरा भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, चौथा निर्वाचन आयोग। आंसर होगा चौथा निर्वाचन आयोग। आप जानते होंगे योजना आयोग की स्थापना कब होता है? इसकी स्थापना 15 मार्च 1950 को होता है। नीति आयोग की स्थापना कब होता है? इसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 को होता है। और भारतीय रिजर्व बैंक का इंडिया का कब निर्माण होता है? तो स्थापना होता है 1 अप्रैल 1935 को। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि भारत आरबीआई का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष होता है, कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुपर वास्की का संबंध है? पहला पर्वत, दूसरा नदी, तीसरा ट्रेन, चौथा कंप्यूटर। आंसर हो जाएगा ट्रेन। याद रखिएगा सुपर वास्की वर्तमान में भारत का सबसे लंबा जो है मालगाड़ी का नाम है। पर्वत आप जानते होंगे माउंट एवरेस्ट विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत, और उसके बाद कौन है? गाडविन ऑस्टिन, उसके बाद कौन है? कंचनजंगा पूरे विश्व में। और यही पूछ दे कि भारत में सबसे ऊंचा पर्वत तो गाडविन ऑस्टिन, उसके बाद कंचनजंगा। नदी के विषय में जानते होंगे सबसे लंबी नदी नील नदी, भारत की सबसे लंबी नदी तो गंगा नदी, यानी विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी और भारत की सबसे लंबी नदी गंगा नदी। विश्व की सबसे चौड़ी नदी अमेजन नदी, तो भारत की सबसे चौड़ी नदी ब्रह्मपुत्र नदी। ठीक है, कंप्यूटर वर्तमान में सबसे सुपर कंप्यूटर किसका तेज है? तो फ्रंटियर्स अमेरिका का है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीएसएनएल का विस्तारित रूप होगा भारत संचार निगम लिमिटेड, विस्ता संचार निगम लिमिटेड, वर्टिकल संचार निगम लिमिटेड, विदेश संचार निगम लिमिटेड। आंसर होगा चौथा विदेश संचार निगम लिमिटेड। अनसॉलिसिटेड ईमेल को क्या कहते हैं? चार option, spam, news group, backbone, flaming. Answer होगा पहला स्पैम कहा जाता है। सुमेलित नहीं है भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942, गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931, होम रूल आंदोलन 1916, चंपारण आंदोलन 1915। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? तो चौथा आंसर होगा चंपारण सत्याग्रह 1917। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में देश का कौन सा नाम उल्लिखित है? चार ऑप्शन, पहला भारत और इंडिया, दूसरा भारत और भारतवर्ष, तीसरा भारत और हिंदुस्तान, चौथा हिंदुस्तान और भारतवर्ष। आंसर होगा पहला भारत और इंडिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव विकास सूचकांक किसके द्वारा बनाया जाता है, बनाया गया था? पहला यूएनसीटीएडी, दूसरा आसियान, तीसरा यूएनईपी और चौथा यूएनडीपी। आंसर होगा चौथा यूएनडीपी की स्थापना 1965 में हुआ था। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। आपको बताना है विश्व में मानव विकास सूचकांक के जनक कौन है और अभी वर्तमान में मानव विकास सूचकांक का भारत में कौन सा स्थान है। अभी तो वीडियो आप लोग लाइक न किए हो तो लाइक कर जरूर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, हो सके तो शेयर भी करिए और मेरे प्रश्नों का जवाब भी दिया करिए। प्रश्न मैं आपके जो है आंसर का को लाइक करता हूँ, कमेंट भी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की डिजिटल जनगणना का क्रम क्या है? पहला पंद्रहवीं, दूसरा आठवीं, तीसरा सोलहवीं और चौथा उपरोक्त बी और सी। आंसर होगा चौथा उपरोक्त बी और सी। याद रखिएगा बी क्यों होगा, क्योंकि स्वतंत्रता के बाद जो है भारत की जो जनगणना है 2021 की वो आठवीं होगी। और सी क्यों होगा, क्योंकि अठारह सौ इक्यासी से रिपन के समय से अगर देखा जाए तो सोलहवीं जनगणना इक्कीस की होगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक केंद्रीय प्रवृत्ति का माप नहीं है? पहला मध्यमान, दूसरा बहुलांक, तीसरा मध्यांक और चौथा प्रमाणिक विचलन। आंसर होगा चौथा प्रमाणिक विचलन। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अच्छा अनुसंधान का प्रथम चरण होता है। चार ऑप्शन, पहला निष्कर्षों का व्याख्या, दूसरा आंकड़ों का विश्लेषण, तीसरा आंकड़ों को एकत्र करना, चौथा उद्देश्यों की स्थापना। आंसर होगा चौथा उद्देश्यों की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन, शोधार्थी को एक शोध के अंतर्गत कैसा होना चाहिए? चार ऑप्शन, पहला वस्तुनिष्ठ, दूसरा व्यक्तिनिष्ठ, तीसरा उपरोक्त दोनों, चौथा कोई नहीं। तो आंसर होगा तीसरा उपरोक्त दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षण की कौन सी विधि के जनक आर्मस्ट्रांग हैं? पहला प्रश्नोत्तर विधि, दूसरा पर्यटन विधि, तीसरा संवाद विधि, चौथा ह्यूरिस्टिक विधि। तो आंसर होगा चौथा ह्यूरिस्टिक विधि। याद रखिएगा प्रश्नोत्तर विधि के जनक कौन है? तो सुकरात हैं। पर्यटन विधि के जनक कौन है? पेस्टोलॉजी हैं। तो संवाद विधि के जनक कौन है? प्लूटो हैं। तो ह्यूरिस्टिक विधि के जनक कौन है? आर्मस्ट्रांग है। वीडियो अच्छा लगे लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। अनुभवी टीम द्वारा UPHESC का टेस्ट सीरीज शुरू किया गया है gk gs पेपर के लिए, जो सिक्स यूनिट वाइज है, जिसके अभ्यास से आप अपने gk gs के कॉन्सेप्ट को क्लियर करके अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इस टेस्ट सीरीज को लेते हैं तो आपको फ्री में मिलेगा सभी यूनिट के मॉडल पेपर, सौ से अधिक हैं, और सभी यूनिट के पीडीएफ नोट्स हिंदी और इंग्लिश में 50 plus grouping test, 20 plus unit wise test, 58 plus PDF five test और 2014 से 21 तक सालवर्ड पेपर है। इसके लिए आपको नई जानकारी के लिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप जुड़ सकते हैं।